हलो फ्रेंड्स अमीना पुडिक चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा जिस पैंड की लंबाई 38 के आसपास होती है और कपड़ा 2 मीटर होता है तो उसमें पैंड करने में बहुत जादा प्रॉब्लम आते है कि लंबाई को कैसे पूरा करें तो यह मैं आपको बताऊंगा कि इस कम कपड़े में पैंड को किस तरीके से कटिंग कर सकते हो और किस तरीके साब इससे बनाएंगे जिससे आपकी पैंड बहुत ही प्यारी बने तो यह सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर कम कपड़े में peint कैसे cutting करें दोस्तों आप सबसे पहले ना अब देख लीजिए मैं आपको यहां दिखा देता हूं मैं चार नाप लेता हूं जिसके मैं पैंट कटिंग करता हूं तो यहां पर लंबाई जो 38 इंच है इसकी जो नीचे की बोटम है जिसे मोरी भी कहते हैं वह 13 थाई है 28 इंच कमर है 36 इसका नाप कैसे ले नहीं तो इसका मैंने एक वीडियो बनाए जिसमें मैंने छोटे भाई का नाप लेके दिखाया है आप उ 49 इंच का कपड़ा है हमारे पास इसी में सबसे ज़्यादा प्रावलम आती है कि हम इसे किस तरीके से कटिंग करें तो यहीं चीज में आपको सिखाऊंगा कि आप बहतर तरीके से कैसे कर सकते हैं तो आपको पहले सीधा उल्टा देख लेना कपड़े में कि कौन सी तरफ सी होगा तो सीधा कपड़ आपका अंदर की तरफ होना चाहिए तो चलिए मैं इसे पहले अची तरफ लगा लेता हूं फिर आपको आगे कटिंग दिखाता हूं तो यहां पे देखें मैंने पूरा सीधा निसान लगा दिया जो भी कान वगएरा होगी वह कट जाएगी आप को यहां पर देखे हमें क्या करना है यह वाले जो निसान है मैं एक निशन इस वाले पर रख रहा हूं मैं दुपर से निसान लगा लेता हूं क्योंकि शतबर कंज preciso होना तो आपको बचाके चलना है एसलिगा आपकर लिए कभए उर इस तरीके देखें हैं धे यहां पर दिख से दिशान लगा देंगे अब इसको कि हम पुतिक मदब से सीधा निसान इस तरीके से उठाव लेंगे अब दोस्तों इसके अंदर जैसे पेंट कर्टिंग में कई लोग फूचते हैं कि क्या फार्मूला होता है किस तरीके से क्या है तो मैं 28 इंच में इस तरीके से यहां पर 11 पर निसान लगा रहा हूं और यही चीज आपको सब सिखाई जाती है क्लासिस में मैंने यूटूब पर वीडियो बनाई है तो यह सारी चीज आपको आपको आराम से एजी मिल जाएंगी यूटूब पर भी और nila six में भी किती तरीके से रखाये तो या निसान लगानी के बाद अब देखिए यहां रहे थाय तो मुसका फर कर रखना होता है मिहां पर बीडागए होता है 12 साहथ होता है इसारी के साल लगा लेंगे हमारी की रिञाइ mira को आप आठ रहा है ऊपर भी राठ रखेंगे और नीचे तक हम इसी तरीके से दु 지나 लगा लेंगे इससे क्या होगा काफी लोग कहते हैं हमारी स्लाइज सेंटर की घूम जाती है तो अगर वो यह किरिजिस सई से प्रैस नहीं लगाएंगे नहीं बनाएंगे तो पैंट अक्सर घूम जाती है तो इसका बहुत जारा जोरी होता है कि आप इसको निसान बड़िया अब काम आता है दोस्तों इस से स्ट हटी कहते हैं इसको हम गूमा इस निसान शे देगा मैं यहां पर दिखा देता हूं इस निसान पर रखा और हमने यहां तक और अब इसको हम निसान लगा देंगे तो आप देखें यहां पर हमारा अच्छी तरीके से निसान दोनों तरफ उठ चुका है कमर का निसान लगाना है कमर का 16 लगाने के बाद अब जो नीचे वाली जहां पर यहां पर देंगे यहांसे कई मैंolloster के रखता हूं स्तरी थाम इसको नहीं रखता कितना रखे ठीक है और इसको हम इस तरीके से सेफ दे रहेंगे होजे अब डोस्तो इस जगाह पर हम कि के चार साथ 5.5 पनिसान लगा देंगे यह induce निसान लगा देंगे जो यहां पर पोना इंच का हाफ करके लगाएंगे तो तोटल में देड़ हो जाएगा और इन दोनों निसानों को मैं इस तरीके से मिला देंगे दोस्तों यह तो फ्रेंट का पल्ला में आपको कटिंग भी दिखा रहा हूं लेकिन में मकसद था कि कम कप नीचे हम फोल्ड में कपड़ा लगाएंगे और इस साइड से उपर आले निसान को हम कटिंग करेंगे क्योंकि नीचे और निसान मैंने आपको बताया था गलत लगा दिया था आब इस पर हम कटिंग कर लेते हैं है और इसको हम अब इस निसानी से दोस्तों कटिंग करेंगे कि यह देखें इस तरीके से कटिंग करनी है कि कटिंग करने के बार इसको हम इस तरीके से फोल्ड करने कि अब फोल्ड करने के बार यह वाला जो कपड़ा है इसको चाएंस को इस तरीके से भी रख सकते हो चाया गुमागे एस तरीके से से रख लेता हूं तो देखिए दोस्तों आपको मैंने पूरा का पूरा जो है कपड़ा नापके दिखाया था ठीक है कि कितना कपड़ा हमार पर तोटल 49 इंसता 38 लंबाई थी अब यहां पर हमने एक चुठा किसके लंबाई नापी अब मैं यहां पर देखिए नीचे की ठीक है लेकिन अगर इसी जगहां पर 49 लंबाई होती तो नहीं निकलता मैं इसको थोड़ा ऊपर कर लेता हूं मालनों आपका यह आ गया है ध्यान से देखना जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं कि अब उसके बाद यहां पर हम निसान लगा लेंगे ठीक है देखते रहना फिर इसके बाद जहां पर हमारा साइस था यहां पर या फिर आपको किस तरीके से अज़ेस्ट करना है इसके ओपर हमने वीडियो बनाई हूई है कई लोगों को यह वाला हिस्सा दिखाओ यहां पर निसान लगाने और इसको यहां पर मिला दें अब इस वर्ट्टिक के मदश से जैसे आपने यहां पर निसान लगा दें ठीक है यह निसान लग गया अब दोस्तों आता है यहां वाला इसा पर जैसे के हम वैग पर उठाके कर्टिंग करते हैं अब यहां पर आएग्ए दिक्कत अगर आपके पास कपड़ा कम है तो यही चीज में आपको शिखाऊ हो गба कि कैसे आपको ठीक करना है इस में हम यहां पए तीरिंच बैक पला उठाके करते हैं और अब इसको हम इस तरीके से रख के इस निसान पर इसके लेते हैं आप देखें हमारे अबर फोर कितना पढ़ गा आप देख सकते हों पट्ब कितना ज़दा आजिब से यहाँ पे फिर फोर चुका हैं तो कटिंग कैसे करने यह तो से पहले इसको कटिंग कर लेुए कि देखें आपको कटिंग करके दिखाता हूं तब ही आप समझ पाएंगे किस तरीके से निकालना है क्योंकि यहाँ पर कम कपड़ा है तो आपको जो तरीका बताऊंगा वही यूज करना और इसको आप निसान से आदाएंच लेके चलेंगे जो भी आपने मेजरमेंट ऐसे कटिंग करके नीसान तक हटा देता हूं और इसको अब इस निसान पेकर ना है ऑटकरना है करें कि differenti करनी से कि pentru an अर्जिऑ करके अब यह जो कपड़ा पकाशा आपका इसको अलग कर लिए कि यह वाले कपड़क। भड़ा देना यह बैल्ट और पूरे खर्चे में काम आ जाएगा दोस्तों क्या होता है मैं आपको एक ची बताना चाहूंगा जैसे यह वाला इससा है आपने कटिंग कर लिया बढ़िया तरीके से पैंट कट गई हमें बैक पर उठा के कटिंग करना होता है लेकिन किसी-किसी में यह वाला कपड़ा इतना उठके आगया किसी-किसी में तो कपड़ा वह बिल्कुल भी नहीं होता तो हम उस जगा पर क्या करते हैं अब देखिए दिहान से यह वाली जो साइड है इसको कर लेता हम सीधी कटिंग ठीक है यह हमने सीधी कटिंग कर ली अब यहां से हमें दो पल्ले लेने क्योंकि दो पल्ले हैं तो हमें इसमें से दो पल्ले लेने हैं एक दो यह मैंने ले लिए देखिए ऐसे करके अब यहां पर क्या करना होगा आपको दिहान से देखिए जो आपको समझा रहा हूँ यह किनारी वाला इससे किनारी काड के फैक सकते हैं क्योंकि ओवर लोग तो हो नहीं है किनारी में खिचा होता है लेकिन मैं यहां पर आपको किनारी के साथ ही बता रहूं आप अपने आप बनाएंगे तो हटा लेंगे आरेंज का यह दवा हो गया जो सिलाई में जाएगा इसी त निसान से मिला दें यह दवाइवा जायगा बिल्कूल इसे रखें जीदह रखने के बाद यहां पर लगा सकते हो अगर आपको दिक्कत हो यहां भी लगा सकते हो नी तो इसको इस तरीके wants यह दूर रिया अब देखें यह जो फॉररेंट वाला निसान वाप यह निशान आ रहा है यहां से आपको बैक कितनी बड़ी लेनी जैसे मैं यहां पर 3.30 लेता हूं तो मैं 3.30 का निशान लगा लेता हूं और अब इस जगह से साड़े तीन परम इसको तिल्चे में ऐसे देंगे अब दोस्तों इसको हम इस तरीके से कटिंग कर लेंगे कपड़े को सई से रखना इस चीज का ध्यान लखें तभी आपका जोड बढ़िया कट पाएगा अब यह वाला इससा कट गया नीचे आ जाओ यहां पर देखो दोस् इसको फोल्ड कर लेते हैं अब जो यह हिस्सा बचा है दोस्तों इसमें आपको क्या करना देखे आपने कर लिया किनी बड़ी है तरीके से अब आपको यह एसे रख लेना है करने कभी भी बनाओ तो आपका यह जोड ओके रहगा अब आप इसको इस तरीके से करेंगे ऐसे करेंगी चों यहां पर लेकि ऐसे रखरें कि यह के अदर गार देंगे यह पर और इसको इस तरीके से doкусतो अधम पर फिरी सुभाने के साथ देखें दोश्च टो इस तरीके से यहां पर आपका जोड लगा जाएगा देख सकते हैं, इसी तरीके से आप यह वाले जोड को यहाँ पर लगा लेंगे, तो आपको यह जोड लग जाएगा, और कम कपडे में आप, क्योंकि यह देखे, जोड वाएगा न, वो आपको इस साइड में आएगा, जो कि कमीज वगएर आजाएगी, तो आपको यह जोड नहीं दिखेगा और लास्टिक भी होती है तो ज्यादा पता नहीं चलेगा तो इस तरीके से आप अपनी कम कपड़े में पैंट को कटिंग कर सकते हैं दोस्तों आपके वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करके जोरू बता हैं इसी तरीके से अगर आपको कोई और कपड़ा भी क लिव नाइग तरीके से अग्यादा कर शवच्छि कर दूस्टी तरीक कर सकते हैं यह गॡ़।